Next topic, check if AP or not. आपको चेक करना है कि ये AP में है या फिर AP में नहीं है। देखो कैसे करेंगे, आइडेंटिफाई करना है डिफरेंस को कंसेक्यूटिव टर्म्स में, साथ साथ वाली जो टर्म्स है ना कंसेक्यूटिव टर्म्स, उनके डिफरेंस को आइडेंटिफाई करना है। और अगर तो वो सेम रह रहा होगा पूरी AP में तो आप कहोगे कि वो सीक्वेंस AP है। एक क्वेश्चन करके देख लेते हैं, check if AP or not, 0 7 14 21 28। अब यहाँ पर आपने क्या किया, पहले T two minus T one निकाला, second term minus first term, तो सेवन माइनस ज़ीरो आया सेवन। उसके बाद T three minus T two निकाला, that is fourteen minus seven, तो आपने फोर्टीन माइनस सेवन किया तो वो भी सेवन आया। फिर T four minus T three निकाला, that is twenty one minus fourteen, वो भी सेवन आया। तो आप कहोगे यार ये सारे कॉमन डिफरेंस जो कंसेक्यूटिव टर्म्स वाले हैं वो सेम आ रहे हैं, तो ये AP में है sequence. Next minus one point two, minus three point two, minus five point two, minus seven point two, आपने इसके लिए भी कॉमन डिफरेंस निकालना है, बट इतना ज़रूर ध्यान रहे टी टू ये है और टी वन ये है पहले, तो इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करना है, पहले ये लिखना है और फिर ये लिखना है। तो माइनस थ्री पॉइंट टू में से आप minus one point two subtract करोगे तो अल्टीमेटली बीच में प्लस का साइन आ गया ना, this is equal to minus two. ऐसे ही इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करोगे तो यहाँ पर प्लस का साइन बन जाएगा तो माइनस टू, इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये आएगा माइनस टू। आपको पता चलेगा कॉमन डिफरेंस इसमें माइनस टू है, ठीक है। तो आप कह सकते हो ये डिक्रीजिंग AP है, तो हम इसमें कहेंगे सीक्वेंस AP में है। Next A, A square, A cube, A four. अब अगर हम इधर देख रहे हैं तो आपके पास डिफरेंस इक्वल नहीं आएंगे, तो ये इक्वल सीक्वेंस AP में नहीं है। उसके बाद root two, root eight, root eighteen, root thirty two, T two minus T one करूँगा root eight root minus root two आएगा, लेकिन इसको मैं सिंप्लीफाई कर सकता हूँ कि रूट एट को मैं टू रूट टू लिख सकता हूँ, है ना। इसकी फैक्टराइजेशन कर देना, two into two into two आएगा, जिसमें से एक टू बाहर आ जाएगा, तो two root two minus root two, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वन रूट टू आ गया, ठीक है। ऐसे ही आप T three minus T two करोगे तो आपके पास रूट एटीन में से रूट एट माइनस होगा, इसको भी सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखोगे तो वन रूट टू ही आएगा। तो सीक्वेंस ये AP में है, ठीक है, क्योंकि हर एक कंसेक्यूटिव टर्म्स को अगर आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, T two minus T one कर रहे हो या T three minus T two कर रहे हो या T four minus T three कर रहे हो, वो इक्वल आ रहा है, तो कॉमन डिफरेंस है, that is they are in AP. Thank you.